Radhe Radhe, कैसे हो आप सभी। आज की वीडियो के अंदर हम हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन के rights issue के बारे में बात करने वाले हैं। इस कंपनी को hcc बोला जाता है। इस कंपनी ने rights issue को अनाउंस कर दिया है। तो देखते हैं कि इस rights issue की रिकॉर्ड डेट क्या है, कब कब हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कितने शेयर हमें फ्री मिलने वाले हैं, जिसके पास इस कंपनी के शेयर नहीं है वो भी इस rights issue के अंदर कैसे पार्ट ले सकते हैं, वो आपको मैं शेयर कर दूंगा। आपको शायद ये पता ही होगा कि rights issue के अंदर पार्ट लेने के लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास कंपनी के शेयर होने चाहिए। अगर आप उसके शेयर होल्डर नहीं हो तो भी आप rights issue के अंदर पार्ट ले सकते हो। इसलिए इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देख लेना, आपको मैं पूरी जानकारी शेयर कर दूंगा। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लेना। यहां आपको सभी कॉर्पोरेट एक्शन के रिगार्डिंग ऑल अपडेट्स शेयर कर दी जाती है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। कंपनी ने मेंशन किया है कि rights issue जो प्राइस है वो रखा गया है ट्वेंटी वन रुपीज पर शेयर का। मतलब rights issue में जो अप्लाई किया जाएगा ना, उसमें आपको ट्वेंटी वन रुपीज पर शेयर आपसे देने पड़ेंगे। और इसकी रिकॉर्ड डेट जो है वो रखी गई है सोलह मार्च, और उस दिन है सैटरडे। मतलब जिनके पास सोलह मार्च तक अकाउंट में शेयर होंगे उन्हें rights issue की जो शेयर है वो फ्री मिलने वाले हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी लोगों को इसमें काम नहीं कर सकते, बाकी लोग भी इसमें ट्रेड कर पाएंगे, इसमें पार्ट ले पाएंगे। अभी मैं इसको आगे शेयर करूंगा कैसे उनमें काम करना है। सोलह मार्च जो है सैटरडे है, मतलब आपके पास पंद्रह मार्च को अकाउंट में शेयर होने चाहिए। सिंपल सी बात है, पंद्रह मार्च फ्राइडे है तो उस दिन आपके अकाउंट में शेयर होने चाहिए। तो आपका लास्ट डे जो है बाय करने का वो है चौदह मार्च का। मतलब जिसने आज तक इस कंपनी के शेयर को बाय किया होगा वो इसके अंदर अभी एलिजिबल है। तो लास्ट डे जो बाय करने की बन जाती है वो बन जाती है चौदह मार्च की। ध्यान रखना, अगर आप कल इसके अंदर बाय करेंगे तो आप rights issue के अंदर एलिजिबल शेयर होल्डर नहीं आएंगे। यहां पे लोगों का कंफ्यूजन हो जाता है, लोग ये समझ लेते हैं कि अगर हमारे पास शेयर नहीं है तो हम rights issue में पार्ट नहीं ले सकते। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं बारी बारी क्लियर कर रहा हूं बात आपको। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर नहीं है तो भी आप इसके अंदर पार्ट ले सकते हो। अभी देखेंगे आगे वीडियो के अंदर हम। तो कंपनी ने डेट्स मेंशन करी है, वो डेट्स इस तरह से है। rights issue जो ओपन होगा, मतलब rights issue जो आरई शेयर है वो आपको जब कब मिलेगा, वो जब कब लिस्ट होगा, वो डेट है छब्बीस मार्च की। छब्बीस मार्च को आरई शेयर जो है वो मार्केट में लिस्ट हो जाएगा और दो अप्रैल आरई शेयर के ट्रेड करने की लास्ट दिन होगी। मतलब छब्बीस मार्च से लेके दो अप्रैल तक आरई शेयर जो होंगे वो मार्केट के अंदर ट्रेड करेंगे। इस कंपनी ने rights issue का जो रेशियो रखा गया है वो रखा है वन रेशियो नाइन का। मतलब आपको नाइन शेयर के बदले में एक शेयर मिलने वाला है। किसी के पास नब्बे शेयर होंगे उसको दस शेयर मिलेंगे आरई शेयर।
जिनके पास सोलह मार्च को अकाउंट में शेयर होंगे उन्हें नौ शेयर पे एक शेयर आरई फ्री मिलने वाला है। अब समझते हैं पूरी डिटेल्स के अंदर। देखिए, इसके अंदर दो तरह के लोग होंगे। पहले वो जिनके पास सोलह मार्च तक अकाउंट में शेयर होंगे, दूसरे वो जिनके पास सोलह मार्च तक अकाउंट में शेयर नहीं होंगे। अब जिनके पास सोलह मार्च तक अकाउंट में शेयर होंगे उन्हें नौ शेयर पे एक शेयर आरई शेयर मिल जाएगा अकाउंट के अंदर, जो कि छह मार्च जो कि छब्बीस मार्च से लेकर दो अप्रैल तक मार्केट में ट्रेड करेगा। अब आपके पास ऑप्शन है कि या तो आप उसको वहीं सेल कर दो। अगर आपने सेल कर दिए शेयर्स तो आपको कुछ नहीं करना है, आगे rights issue के अंदर अप्लाई नहीं करना होगा। बट अगर आप उनको सेल नहीं करते हो, या फिर वो लोग जिनके पास अभी शेयर नहीं है और वो चाहते हैं इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना, वो चाहते हैं rights issue में पार्ट लेना, तो वो छब्बीस मार्च से दो अप्रैल के बीच में बाजार से, मार्केट से इस शेयर्स को बाय कर सकते हैं। hcc आरई का जो शेयर है वो मार्केट में छब्बीस मार्च से दो अप्रैल के बीच में ट्रेड करेगा। आप चाहे तो उसके अंदर उस टाइम बाय कर सकते हैं या फिर आप अपने पोजीशन को उसके अंदर इंक्रीज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं आपके पास अभी नौ सौ शेयर है, किसके? hcc के मेन नौ सौ शेयर आपके पास में, तो आपको नौ के बदले में एक मिलने वाला है, मतलब आपको सौ शेयर आरई के मिल जाएंगे। अब आपको चाहते हो कि भैया मुझे तो और इंक्रीज करनी है, तो आप मान लेते हैं पांच सौ शेयर और बाय कर लोगे मार्केट से, तो आपके कितने शेयर हो गए हैं? आपके पास छह सौ शेयर हो गए हैं। तो आप अब छह सौ शेयर के लिए rights issue में अप्लाई कर सकते हो। ये पॉइंट क्लियर हो गया आपको? मतलब आप चाहो तो और बाय कर सकते हो, चाहे तो सेल भी कर सकते हो, चाहे उनमें ट्रेड भी कर सकते हो। मतलब छब्बीस मार्च को ओपन हुआ, आपने छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस मार्च को इसमें से बाय कर लिया और आपको मान लो भाव मिल गया दो अप्रैल तक सही, तो आप इसको बेच के निकल सकते हो। तो उस वन वीक के अंदर ये आरई शेयर जो है वो मार्केट में ट्रेड करते हैं, तो आप इसके अंदर आराम से बाय सेल कर सकते हो। बस ध्यान रखना इसके अंदर इंट्राडे नहीं होता है। इसका मतलब क्या है कि अगर मान लिया आपने आज बाय किया है ना, तो आप उसको आज की आज सेल नहीं कर सकते हो, आपको आज बाय करके अगले दिन सेल कर सकते हो। पॉइंट क्लियर हो गया? आरई शेयर्स के अंदर कभी भी इंट्राडे नहीं होता है, इसलिए वो लोग जो लास्ट दिन दो अप्रैल जो पड़ेगा इसके अंदर दो अप्रैल को बाय करेंगे ना, वो उसको मार्केट में अंदर सेल नहीं कर पाएंगे, तो उन्हें इसके अंदर अप्लाई करना ही पड़ेगा। तो अगर आपको rights issue के अंदर अप्लाई नहीं करना है, आपको इक्कीस रुपए पर शेयर नहीं देने हैं, तो गलती से भी लास्ट डे जो होगा ना ट्रेड करने का आरई शेयर्स का दो अप्रैल का, उस दिन मार्केट में इन शेयर्स को बाय मत करना, क्योंकि आप उस दिन शेयर्स को सेल नहीं कर पाओगे, तो आपके पास वो शेयर रह जाएंगे, तो आपको अप्लाई करना ही पड़ेगा। एक बात ध्यान रखना, जिन लोगों के पास आरई शेयर्स है दो अप्रैल को, मतलब आरई शेयर्स के ट्रेड करने के जो लास्ट दिन है दो अप्रैल, उसके बाद जिन लोगों के पास आरई शेयर बच जाएंगे, अगर वो लोग अप्लाई नहीं करेंगे तो उनके वो आरई शेयर की वैल्यू हो जाएगी जीरो।
या तो आप लास्ट दिन दो अप्रैल से पहले पहले उनको सेल कर दो, अगर आप सेल नहीं करते हो तो आपको rights issue के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करने की लास्ट डेट है पांच अप्रैल की। छब्बीस मार्च से लेके पांच अप्रैल के बीच में आप कभी भी rights issue के अंदर अप्लाई कर सकते हो। बट मेरा मानना यह है कि छब्बीस मार्च से दो अप्रैल तक आप पहले उनको ट्रेड कर लेने दो, क्योंकि हो सकता है ना कि आपको कुछ शेयर बेचने पड़ जाए या आप कुछ शेयर और बाय कर लो। मैंने काफी जगह देखा है कि लोग क्या करते हैं, उनके पास सौ शेयर आरई आए है मान लो, तो उन्होंने सौ शेयर आरई के लिए अप्लाई लगा दिया, फिर उन्होंने मार्केट से सौ शेयर और बाय कर लिए। और आरई शेयर्स में क्या है, डबल एप्लीकेशन नहीं लगती है, एक एप्लीकेशन लगती है। तो उनको उन्हें पहले सौ के लिए अप्लाई कर चुके हैं, अब उन्होंने सौ और बाय कर लिए, अब उन्हें उसके लिए अप्लाई करना है, तो उन्हें पहले वाले को कैंसिल करना पड़ता है, फिर दोबारा से अप्लाई करना पड़ता है। तो ये गलती मत करना। अगर आपका डिसीजन फिक्स है कि मैं छब्बीस मार्च से दो अप्रैल तक मार्केट में बाय सेल नहीं करूंगा आरई शेयर्स में, तो ठीक है, फिर आप कभी भी अप्लाई कर सकते हो। बट अगर आप उसके अंदर ट्रेड करना चाहते हो, अगर आप छब्बीस मार्च से दो अप्रैल के बीच में उसमें बाय और सेल करना चाहते हो आरई शेयर्स के अंदर, तो आपको दो अप्रैल के बाद अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि आपको दो अप्रैल के बाद भी पांच अप्रैल तक का तीन दिन का टाइम और मिलता है अप्लाई करने के लिए। तो मोटा मोटा समरी ये है कि जिन लोगों के पास hcc के शेयर पड़े हैं अभी, उनको आरई शेयर फ्री मिलेंगे। वो या तो उसको मार्केट में सेल कर सकते हैं या उसको होल्ड कर सकते हैं। और जिन लोगों के पास शेयर नहीं है वो उसको और बाय कर सकते हैं मार्केट से, अगर उनको पार्ट लेना है तो। दो अप्रैल के दिन के खत्म होने पे आपके पास जितने भी आरई शेयर्स होंगे, आपको उन सभी के लिए rights issue में अप्लाई करना पड़ेगा और आपको उसके अंदर इक्कीस रुपए पर शेयर देना होगा। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं आपने दो अप्रैल के लास्ट एंड तक हजार शेयर रख लिया अपने पास में, तो आपको हजार गुना इक्कीस, इक्कीस हजार रुपए rights issue में अप्लाई करते हुए देना होगा। तो इसलिए rights issue के अंदर उतने शेयर बाय करना जितना आप फंड लगा सकते हो। कभी कभार लोग क्या करते हैं, प्राइस कम देखकर एक लाख शेयर बाय कर लेते हैं, दस हजार शेयर बाय कर लेते हैं, बीस हजार शेयर बाय कर लेते हैं, बट वो ये भूल जाते हैं कि उन्हें rights issue में अप्लाई करते टाइम इक्कीस रुपए पर शेयर देना पड़ेगा। अगर मान लो किसी ने एक लाख शेयर बाय कर लिए तो उन्हें इक्कीस लाख रुपए भरना पड़ेगा rights issue में अप्लाई करते टाइम। अब कुछ लोग ये पूछ लेते हैं कि सर rights issue का जो प्राइस है, आरई शेयर का प्राइस जो है, जब ये छब्बीस मार्च को लिस्ट होगा उस टाइम क्या प्राइस इसका आने वाला है। देखिए आरई शेयर में अप्लाई का प्राइस कितना है, इक्कीस रुपए का, और छब्बीस मार्च से पहले ट्रेडिंग डे पे जो भी उसके अंदर मेन शेयर का प्राइस होगा, मान लेते हैं पच्चीस मार्च को मेन शेयर का प्राइस जो है वो चल रहा है तीस रुपए का, और आरई शेयर में अप्लाई प्राइस कितना है, इक्कीस रुपए का, तो आरई शेयर का जो प्राइस है वो निकल के आएगा नौ रुपए का। मतलब क्या है कि जो भी उसका करंट मार्केट प्राइस होगा उस टाइम के अंदर माइनस कर देना इक्कीस रुपए, जो भी वैल्यू बनती है उसी के आसपास का आपको आरई शेयर का प्राइस मिलने वाला है। अभी हम गेस नहीं कर सकते हैं कि इसका प्राइस क्या निकल के आ सकता है, बट मोटा मोटा हम कह सकते हैं कि इसका प्राइस जो है वो दस रुपए के आसपास की उम्मीद लग रही है, यानी कि वो उससे ऊपर भी हो सकता है, क्योंकि अगर मान लो hcc का शेयर यहां से भाग गया, अभी चल रहा है पैंतीस रुपए का, अगर मान लो अगले एक दो हफ्ते में वो भाग के चालीस पहुंच गया, पैंतालीस पहुंच गया, तो आपका आरई शेयर का जो प्राइस है वो निकल के आ सकता है पंद्रह बीस रुपए के आसपास। और वहीं अगर hcc के शेयर का प्राइस घटकर तीस रुपए आ गया, अट्ठाईस रुपए आ गया, तो आरई शेयर का प्राइस जो है वो कम होकर नौ रुपए, सात रुपए, आठ रुपए बन के आ सकता है। ठीक है, आपको मैंने फार्मूला दे दिया है। फार्मूला क्या है कि करंट मार्केट प्राइस जो होगा उस टाइम पच्चीस अप्रैल के आस पच्चीस मार्च के आसपास, उसमें से आपको इक्कीस रुपए कम कर देने हैं, जो प्राइस निकल के आएगा वो बनेगा आरई शेयर का प्राइस। आपको डेट में बताई दी है कि छब्बीस मार्च से दो अप्रैल तक ये मार्केट में ट्रेड करेगा। उस टाइम आप इसके अंदर बाय और सेल कर सकते हो। जिनके पास भी दो अप्रैल के एंड में आरई शेयर जितने भी होंगे ना, उनको उतने शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करने की लास्ट डेट है पांच अप्रैल की। और अप्लाई होता कैसे है उसके लिए आपके पास दो तरीके होते हैं, या तो कर लो नेट बैंकिंग की हेल्प से या कर लो बैंक में जाकर, ऑनलाइन या ऑफलाइन। ऑनलाइन करना है आपको तो आपके पास नेट बैंकिंग के अंदर एसबा का फीचर होता है, सभी बैंक्स में होता है, वहां जाकर आपको मिल जाएगा इसमें अप्लाई करने का ऑप्शन। जैसे हम आईपीओ अप्लाई करते हैं उसी तरह सेम हम rights issue में अप्लाई कर सकते हैं। जितने शेयर आपके पास होंगे उसके ऊपर आपको इक्कीस रुपए पर शेयर देना होगा और आपका अप्लाई हो जाएगा। अगर आपके पास नेट बैंकिंग का ऑप्शन नहीं है, अगर आपके पास नेट बैंकिंग ऑन नहीं है, आपको फीचर नहीं मिल रहा है, तो आप अपने पास के बैंक में जाकर इसका ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हो। ऑफलाइन फॉर्म भरना बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना होता है। आपको अपना डीमेट अकाउंट नंबर, आपके अकाउंट में कितने शेयर्स है और आपका प्राइस जो बन रहा है वो प्राइस बैंक में जाकर जमा कर दो, तो आपका ये rights issue में अप्लाई ऑफलाइन हो जाता है। इसका जो फॉर्म है अप्लाई करने का वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर दूंगा। जो ऑफलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं वो उससे भर सकते हैं। फिर भी कोई भी दिक्कत हो आपको तो आपको स्क्रीन के ऊपर मेरा नंबर शो हो रहा होगा, आप मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके मैसेज का जरूर रिप्लाई करूंगा। मैसेज के रिप्लाई करने में थोड़ी देरी हो सकती है बट रिप्लाई पक्का आएगा। I hope आपको इस rights issue रिगार्डिंग सब कुछ क्लियर हो गया होगा। कुछ भी क्वेरी बची हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, आपकी क्वेरी को पूरा सोल्व किया जाएगा। वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर देना ताकि सभी तक की जानकारी जो है टाइम से पहुंच जाए। rights issue के अंदर इन डेट्स का इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा होता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इन डेट्स को भूल जाते हैं, उनको डेट्स की जानकारी नहीं होती है, तो उनका काफी मोटा नुकसान हो जाता है। इसलिए वीडियो को मैक्सिमम लाइक एंड शेयर करना।
जितना आप लाइक और शेयर करोगे उतना वीडियो आगे लोगों तक पहुंचेगी, उतना वीडियो वायरल होगी। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन आपने कर लिया होगा, आगे भी आपको ऐसी इंफॉर्मेशन टाइम से मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.